हेलो बच्चों, welcome back to J K digital classes. आज मैं लेकर आ गया हूं रसायन शास्त्र जो वर्ग दसवीं का ऑब्जेक्टिव प्रश्न उत्तर जो प्रथम पार्ट से लिया गया है, यानी कि लेसन वन से है पूरा ऑब्जेक्टिव जो बार बार एग्जाम में पूछे जाएंगे ऐसे क्वेश्चन। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, कौन सी गैस उत्सर्जित होगी जब धातुएं धातुएं जल के साथ अभिक्रिया करेंगी। धातुएं जो है जल के साथ अभिक्रिया करेंगी तो कौन सी गैस उत्पन्न होगी। आपका टाइम खत्म होने वाला है और जैसे ही टाइम खत्म होगा मैं उत्तर बताऊंगा। इसका उत्तर हो जाएगा हाइड्रोजन गैस। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर। लोहा से जिंक को लेपित करने की क्रिया को कहते हैं, यानी कि हमको बताना है आपको लोहा से जिंक को लेपित करने की क्रिया को क्या कहा जाता है। ठीक है, चलिए आपका टाइम स्टार्ट है, आप लोग आंसर दे सकते हैं टाइम खत्म होने से पहले। इसका उत्तर हो जाएगा गैल्वेनीकरण। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है। सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है आपको बता देना है। आपका टाइम स्टार्ट है, आप लोग कमेंट बॉक्स में जल्दी से जल्दी फटाफट आंसर दीजिए। चलिए तो आपका टाइम खत्म हुआ और इसका उत्तर हो जाएगा श्वेत, श्वेत यानी कि व्हाइट या उजला, ठीक है, सफ़ेद कलर का। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है। आपका टाइम स्टार्ट हुआ अब, ठीक है, तो चलिए आप लोग फटाफट आंसर दे दीजिए कमेंट बॉक्स में जब तक टाइम चल रहा है, उसके बाद टाइम खत्म होते ही मैं आंसर बताऊंगा। चलिए इसका उत्तर हो जाएगा उपचयन और ऊष्माक्षेपी। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, समीकरण C A C O three goes to C A O plus C O two किस प्रकार का अभिक्रिया है। ठीक है, आपको बता देना है C A C O three goes to C A O plus C O two किस प्रकार का अभिक्रिया है। आपका टाइम खत्म हुआ। यह है आपको वियोजन अभिक्रिया, क्योंकि यहाँ एक प्रोडक्ट जो है दो या दो से अधिक प्रोडक्ट में टूट रहा है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है। साग सब्जियों को विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस प्रकार की अभिक्रिया है। आपका टाइम खत्म होने वाला है, फटाफट पहले आंसर दे दीजिए। चलिए तो इसका उत्तर हो जाएगा ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का योग या वृद्धि क्या कहलाता है। या ऐसा भी दे सकता है क्वेश्चन कि हाइड्रोजन जब हटता है या ऑक्सीजन जुटता है, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं। ठीक है, तो इसका उत्तर एक ही होगा। चलिए तो इसका उत्तर हम बता देते हैं उपचयन अभिक्रिया। ठीक है, उपचयन अभिक्रिया।
ऑक्सीडेशन। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है, तो एक्स का आपको नाम बता देना है, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर मैं बता देता हूं कि इसका उत्तर हो जाएगा आपको कॉपर सी यू, ये जिसे हम लोग तांबा कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ए रहा, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को कहा जाता है, ठीक है। रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को क्या कहा जाता है? रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ को दोस्तों क्या कहा जाता है? अभिकारक कहा जाता है। और रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप बने नए पदार्थ को उत्पाद या उत्पादक कहा जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगला, या प्रतिफल भी कहते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास, ऑक्सीजन का ह्रास या हाइड्रोजन का जुटना, ठीक है, हाइड्रोजन जुटेगा, हाइड्रोजन का जोग या आपको ऑक्सीजन का ह्रास होगा तो उसे अपचयन अभिक्रिया कहते हैं। अगला क्वेश्चन आगे दोस्तों आने से पहले आप लोग देख रहे हैं J K DIGITAL CLASSES और मैं हूं जितेंद्र सर। आप लोगों के कदम से कदम मिलाकर चलने वाला मात्र एक ही चैनल यूट्यूब का J K DIGITAL CLASSES लेकर आ गया हूं आज द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि सबसे महत्वपूर्ण रसायन के प्रश्न जो बार-बार आपको हर एक बोर्ड एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो आपको chemicalreaction and equation से लिया गया क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हिंदी माध्यम के लिए है। इसके बाद मैं इंग्लिश मीडियम के लिए भी बनाना के सोच रहा हूं और जा ही रहा हूं कि आप लोगों को भी, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी लाभ हो। हमारा प्रयास आपका विश्वास, आप सभी हो सफल, दूसरे करें आपकी नकल, मेरा यही विश्वास है दोस्तों। और मैं चाह रहा हूं कि हर कोई जो है मैट्रिक बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, अपने पहला सीढ़ी जो है एकदम झकास ऐसा चढ़े कि दुनिया वाले देखते ही रह जाए। अगला क्वेश्चन आ गया है दोस्तों, जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से कौन सी गैस निकलती है? जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से कौन सी गैस निकलती है? आपका टाइम स्टार्ट है ऑलरेडी, आप लोग टाइम खत्म होने से पहले जो है आंसर फटाफट बता दीजिए। चलिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा हाइड्रोजन गैस। जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से कौन सी गैस निकलती है? तो हाइड्रोजन गैस। अगला क्वेश्चन जो है समीकरण है N A two S O four plus B A C L two goes to B A S O four plus two N A C L. उपयुक्त रासायनिक अभिक्रिया जो है किस प्रकार की अभिक्रिया है आपको बता देना है, ठीक है। चलिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपको द्विविस्थापन अभिक्रिया या इसे उभय विस्थापन डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक कहलाते हैं। इलेक्ट्रॉन के स्थानांतरण से बने यौगिक जो है कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं आप लोगों को पता है, तो जल्दी से फटाफट कमेंट में आंसर दे दीजिए जब तक टाइम चल रहा है। आपका टाइम खत्म हुआ, इसका उत्तर हो जाएगा वैद्युत संयोजी यौगिक, वैद्युत संयोजी यौगिक। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ए रहा, लीड नाइट्रेट को गर्म करने पर कौन सा उत्पाद बनता है? लीड नाइट्रेट को गर्म करने पर कौन सा उत्पाद बनता है? आप लोगों को ये क्वेश्चन पूछा गया है, अगर पहले से जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में फटाफट आंसर दे दीजिए। चलिए आपका टाइम खत्म हुआ और मैं बता देता हूँ लीड नाइट्रेट को गर्म करने पर NO2 और O2 गैस बनता है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, कोई तत्व तो ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया कर उच्च गलनांक वाला यौगिक निर्मित करती है, यह यौगिक जल में विलय है, यह तत्व हो सकता है। आपको बता देना है कि कौन सा तत्व हो सकता है, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर मैं ही बता देता हूं फटाफट। इसका उत्तर हो जाएगा कैल्शियम, सी ए जिसका संकेत है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ए रहा दोस्तों, कार्बन यौगिक के अध्ययन को कहते हैं, कार्बन यौगिक के और अध्ययन को कहते हैं, ठीक है। आपको बता देना है कि कार्बन यौगिक को क्या कहते हैं। आपका टाइम चल रहा है, जब तक टाइम खत्म हो रहा है तब तक आप लोग पहले से कमेंट बॉक्स में आंसर दे दीजिए। इसका उत्तर हो जाएगा कार्बनिक रसायन, ठीक है। कार्बनिक यौगिकों के अध्ययन को कार्बनिक रसायन कहते हैं। अगला क्वेश्चन आ गया आपके स्क्रीन पर ए रहा, कुरकुरे चिप्स आदि के थैलियों में कौन सी गैस भरी जाती है? जानते हैं आप लोग कि कुरकुरे चिप्स यदि थैली में नहीं पैक करके आएगा, गैस नहीं भरा रहेगा तो वो खराब माना जाता है, इसलिए उसमें गैस भरी रहती है। तो आपको बता देना है कि उसमें कौन सी गैस होती है। चलिए तो इसका टाइम खत्म हुआ और मैं बता देता हूँ उसमें भरा जाता है नाइट्रोजन गैस, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ए रहा, दहन के कितने आवश्यक शर्तें हैं? दहन के लिए कितने आवश्यक शर्तें होते हैं चाहे होती हैं, ठीक है, आपको बता देना है, ठीक है। चलिए आपका टाइम चल रहा है, आप लोग जल्दी से जल्दी फटाफट आंसर दे दीजिए। इसका उत्तर हो जाएगा तीन। दहन के लिए कितने आवश्यक शर्त हैं? तो तीन आवश्यक शर्तें हैं। उन्नीस नंबर, क्लोरीन की परमाणु संख्या तथा संकेत क्या होता है? क्लोरीन की परमाणु संख्या तथा संकेत आपको बता देना है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार-बार बोर्ड एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, लगभग कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन जो है दोस्तों पूछे जाते हैं, इसलिए आप लोग तत्वों के परमाणु संख्या और, और उसका संकेत याद रखिएगा। सत्रह और सी एल होता है क्लोरीन की परमाणु संख्या तथा उसका संकेत। वायुरोधी बर्तनों में खाद्य सामग्री रखने से उपचयन की गति धीमी हो जाती है। वायुरोधी बर्तनों में खाद्य सामग्री रखने से उपचयन की गति धीमी हो जाती है। तो आपको दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धीमी अर्थात धीरे, ठीक है। A lot of thanks for watching J K Digital Classes.